जो जॉइंट स्टेटमेंट आई है उसके पैराग्राफ 32 को आप फोकस करें तो that is related with the terrorism और उसमें पाकिस्तान को उन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन किया है। और उन्होंने पाकिस्तान को कहा है कि आप लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद और इस टाइप के जो जो आपके वो हैं, क्या कहते हैं इनको, ऑर्गेनाइजेशंस, इनको कंट्रोल करें।
हम्म।
लेकिन टेररिज्म है क्या? टेररिज्म को आपको समझना पड़ेगा। टेररिज्म का मतलब है कि एक इंसान जो है वो इतनी ज्यादा उसके अंदर नफरत भरी पड़ी है कि वो दूसरे किसी आइडियोलॉजी के मैनिफेस्टेशन को बर्दाश्त नहीं कर पाता, और वो चूंकि उसको बर्दाश्त नहीं कर पाता तो उसको वो वायलेंट रूप से मिटाना चाहता है या हटाना चाहता है। बिकॉज टेररिज्म का तो यूज तभी नॉर्मली होता है जब कोई वायलेंस वायलेंट एक्टिविटी हो। अगर वायलेंट एक्टिविटी नहीं हो तो फिर टेररिज्म नॉर्मली वर्ड यूज नहीं होता, जैसे हेटफुल स्पीच है इसके लिए टेररिज्म टाइप के वर्ड यूज नहीं होते हैं। तो क्यों है ये ये हेट्रेड है या ये उस दिमाग, ऐसे किसी आदमी का दिमाग इतना सेंसिटिव बना देना कि वो प्लूरैलिटी को, डाइवर्सिटी को, दूसरे आइडियोलॉजीज को अगर वो बर्दाश्त न कर पाए और उसको उस, उसको डील करने का तरीका सिर्फ अगर आर्म्स एंड एम्यूनिशन रखे तो फिर इस तरीके के जो तंजीमें हैं या इस तरीके की जो ऑर्गेनाइजेशन है उनका जन्म होता है। और पाकिस्तान ने इस आइडियोलॉजी को अनफॉर्चुनेटली पिछले 40-50 सालों में बहुत ज्यादा पुष्पित पुष्पित पल्लवित किया, बहुत ज्यादा इसको फरोग दिया है। And that's why it's time कि पाकिस्तान जो है उसको अगर टेररिज्म से काउंटर करना है तो it does not need arms, it does not need tank, it does not need F sixteen, F eighteen, F twenty, जो ये कहते हैं कि हमें तो हमें तो टेररिज्म से लड़ना है तो हमें हथियार दीजिए। आपको टेररिज्म से अगर लड़ना है तो आप अपने स्कूल की किताबों को वॉच कीजिए, आप अपने यहाँ पे दूसरे जो इस तरीके के अनरेगुलेटेड educational संस्थाएं हैं जहाँ पे कुछ भी पढ़ाया जा रहा है, कुछ भी बोला जा रहा है, आप उसको चेक नहीं कर रहे हैं, वहां है रूट कॉज। क्योंकि टेररिज्म कोई इंसान को मारने से टेररिज्म, किसी टेररिस्ट को मारने से टेररिज्म नहीं बंद होगा। टेररिज्म बंद होगा उस रूट कॉज को एड्रेस करने पे। एक तरीका यह है कि रूट कॉज जहां से आ रही है वो एड्रेस करे, दूसरा ये है कि जो उससे अफेक्ट हो रहा है वो रूज करे। जैसे इंडिया टेररिज्म का विक्टिम है तो इंडिया के पास क्या तरीका है कि भाई फाइनेंशियल रिसोर्सेज को बंद कर दे, इंडिया के पास क्या तरीका है कि भाई जमीन मुहैया ना कराए। लेकिन अगर पाकिस्तान टेररिज्म को सपोर्ट कर रहा है तो उसको टेररिज्म का विक्टिम से अपने को बचाने के लिए उस आइडियोलॉजी को रोकना होगा। It's a fight of ideologies. Pakistan को दो चीज समझानी है अपने आवाम को, कोएग्जिस्टेंस और पीसफुल कोएग्जिस्टेंस, और ये कि हमारी हेरिटेज इंडियन हेरिटेज है। अगर आप मुझे समय दें, मैं आपके लिए तुर्की का कॉन्स्टिट्यूशन अगर आप बोलेंगे ना तो मैं आपको पढ़ के सुना सकता हूँ कि तुर्क्स जिनको कि आप अपना वो मानते हैं कि भाई आ, हमारे हीरोज हैं टर्क्स, उनका कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है अपने बारे में और आपका कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, आप उसको ही कंपेयर करके सीख लें। मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। Affirming the the eternal existence of the Turkish motherland.
जी। हुँ।
Turkish motherland, Islamic motherland नहीं कह रहे हो, और इनके कॉन्स्टिट्यूशन का नाम भी रिपब्लिक ऑफ टर्की है। Affirming the eternal existence of the Turkish motherland and nation and the indivisible unity of the sublime Turkish state. This constitution, in line with the concept of nationalism introduced by the founder of the Republic of Turkey, Ataturk, the immortal leader of the unrivaled uh, and the unrivaled hero and his reforms and principles. अब आप देखिए वो क्या कह रहे हैं, वो नेशनलिज्म की बात कर रहे हैं। हिंदुस्तान का जो मुसलमान है या पाकिस्तान का जो मुसलमान है वो उसको नेशनलिज्म पसंद नहीं आता।
हुँ।
टर्की कह रहा है कि हम नेशनलिज्म की बात कर रहे हैं, टर्की कह रहा है कि हम एक हम एक टर्किश आइडेंटिटी है, वो नहीं कह रहा है कि हमारी इस्लामिक आइडेंटिटी या मुस्लिम आइडेंटिटी है। तो आप तुर्कों से ही सीख लें। अब आप अगर आप उसका दूसरा पैराग्राफ पढ़ें तो मैं आपको बता दूं कि वो इतना इंटरेस्टिंग बात लिख रहे हैं। उनके उनके आप पहले देखें उनके स्टेट का नाम क्या है। The state of Turkey is a republic. Article two, the Republic of Turkey is a democratic, secular and social state governed by rule of law within the notions of public peace, national solidarity and justice, respecting human rights, blah, blah, blah. वो कह रहे हैं हम सेक्युलर है, आप तुर्कियों को गले लगा रहे हो, कम से कम उनकी कॉन्स्टिट्यूशन सीख लो।
हुँ।
क्यों अगर आप कह रहे हो कि एक तुर्की एक इस्लामिक स्टेट होकर के डेवलप हो रहा है तो आप गलत कह रहे हो, क्योंकि तुर्की अपने आप को इस्लामिक स्टेट नहीं कह रहा है।
सही।
तुर्की का मेंबर हो सकता है, बट तुर्की अपने आप को इस्लामिक लैंड नहीं मानता। मैं जब सेंट्रल एशिया में था आरजू जी, हालांकि मैंने काफी समय यूरोप और जर्मनी में बिताया, लेकिन सेंट्रल एशिया में मैं आठ दस महीने रहा। वहां के लोग कहते हैं कि हमारी पॉपुलेशन, कजाकिस्तान का बता रहा हूं मैं आपको, कि हमारी पॉपुलेशन में 80 परसेंट लोग इस्लामिक जरूर है, बट ये लैंड इस्लामिक नहीं है। It's a nomad, it's a nomad people land, it's a Kazakh land, it's a Turkish land. आपके यहाँ पे वो इस्लाम को अपनाने के साथ उस जमीन का भी इस्लामीकरण कर देते हैं।
हुँ।
हमें कोई दिक्कत नहीं है, आपका अकीदा जो है, आपको जिस पे, आपको ईश्वर पे नहीं अल्लाह पे विश्वास है, आप जाएं, लेकिन उस जमीन को जब आप चेंज करते हो, आप होली पे बैन लगा दोगे, आप अपनी भाषाओं पे बैन लगा दोगे, आप ये रिलीजन थोड़े हैं।
हुँ।
तो आप तुर्कों से सीख लो कम से कम यार, आप जाकर के अरब, आप अरबों से सीख लो कम से कम। तो यही है, इसीलिए वो टेररिज्म इसीलिए आ रहा है। टेररिज्म का सिंपल मतलब है कि to cut India by thousand, to to kill India by thousand cuts, ये है टेररिज्म। कैसे देंगे वो थाउजेंड कट? रेगुलर फोर्सेस तो नहीं देंगी। जब तक आपकी ये आइडियोलॉजी होगी कि हमें इंडिया को डिस्ट्रॉय करना है, आपके पास उतने मैकेनिज्म्स नहीं है, तो फिर ये जो थाउजेंड कट टू इंडिया जो है, thousand bleed India through thousand cuts, ये कैसे होगा? वो वो हजार कट कौन लगाएगा?
आर्मी तो नहीं लगाएगी वो हजार कट, तो फिर आपको ऐसे तंजीमें चाहिए होंगी। तो वो है थ्योरी में आपको बदलना पड़ेगा। टेररिस्टों को इधर मार देने से उधर मार देने से नहीं होगा। तालिबान से आप कैसे लड़ोगे जब तक आप खुद सेक्युलर नहीं होगे? अगर आप इस्लामिक स्टेट हैं तो आप फिर दूसरे इस्लामिक स्टेट से कैसे लड़ रहे हो? वो दोनों तो एक ही पर्पस के लिए जा रहे, वो भी चाह रहा है शरिया लाए, आपका भी पर्पस होना चाहिए था शरिया लाए। तो इट्स अ थियोरेटिकल डिजास्टर। आपकी कंट्री में थ्योरीज की इतनी भरमार है, कॉन्ट्राडिक्टिंग और कॉन्फ्लिक्टिंग थ्योरीज की, जिससे कि जनता ही कंफ्यूज है कि वो कौन है। और इसीलिए आपका कोई कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शनरी काम ही नहीं करता because of the theoretical disaster.
बिल्कुल सही। लेकिन सर अब जाहिर है कि 75 इयर्स से तो अ, लोगों को यही सिखाया पढ़ाया गया है। हम तो मतलब पाकिस्तान बनाए उस बेस के ऊपर ताकि जी इस्लामिक कंट्री बना रहे हैं, हम सेक्युलर नहीं हैं, हम लोगों के साथ नहीं रह सकते। अब 75 इयर्स के बाद अ, बदलना बहुत मुश्किल है। मुझे नहीं लगता कि ये लोग चेंज कर पाएंगे, लेकिन फिर भी इस वक्त जिस तरह का प्रेशर आ रहा है, चाहे वो इंडिया की तरफ से हो, चाहे america की तरफ से हो या बाकी दुनिया की तरफ से हो, तो आपको लग रहा है कि ये कर पाएंगे? वैसे लोग ये भी कहते हैं, आई डोंट नो कि कहाँ तक सही है, कि ये जो डिफरेंट ग्रुप बने हैं टेररिज्म के लिए, जो ग्रुप तैयार हुए हैं यहाँ पे, चाहे उनका कुछ भी नाम हो, जिन्होंने बनाया है पाकिस्तान के अंदर, जिन्होंने बनाया है, अगर वो चाहें तो वो ही कंट्रोल भी कर सकते हैं, उन्हें पता है कि कैसे कंट्रोल करना है, लेकिन वो कर नहीं रहे। उनका ख्याल है कि शायद उनको कोई फायदा है इनसे। तो आपके ख्याल से क्या ये लोग कंट्रोल करेंगे, क्या ये कोशिश करेंगे? क्योंकि आ, आप देख ही रहे हैं कि अफगानिस्तान बॉर्डर की तरफ से जिस तरह के अटैक्स हो रहे हैं, उसे तो फिलहाल सिर्फ पाकिस्तान का ही नुकसान है।
नहीं कर सकते, ये फ्रैंकस्टीन मॉन्स्टर है। आप बना तो दिए, अब ये ऐसा जिन है जो आपसे बोतल में नहीं जाएगा। उसका कारण क्या है कि आपने जिस आइडियोलॉजी के नाम पे इनको बनाया, अब वो आपसे कह रहे हैं कि हम उस आइडियोलॉजी को आपसे बेहतर चला के दिखाएंगे। अब आप बताइए आरज़ू जी कि आप हमसे कह रही हो कि अभिषेक जी हम आपको एक इस्लामिक मुल्क देंगे, लेकिन आप इस्लामिक मुल्क तरीके से चल नहीं रहे हो। किस इस्लामिक मुल्क में? टर्किश का कॉन्स्टिट्यूशन सेक्युलर कॉन्स्टिट्यूशन है, वो इस्लामिक नहीं है। वो कॉन्स्टिट्यूशन जो इस्लामिक है, ऐसे एक कॉन्स्टिट्यूशन का नाम बता दीजिए जहां पे इलेक्शन हो रहा हो। नहीं हो रहा है। अरेबिया में इलेक्शन होता है, सऊदीया में इलेक्शन होता है, यूएई में इलेक्शन होता है, कतर में होता है, ओमान में होता है, बहरीन में होता है, कहाँ होता है? टर्की में होता है। वो ये कह रहा है कि हम तो सेक्युलर कॉन्स्टिट्यूशन है। सेक्युलरिज्म का मतलब समझ लीजिए, डेमोक्रेसी कैसे आएगी?
हम्म।
अगर आपको डेमोक्रेसी चाहिए, इमरान खान साहब कहते हैं हमें डेमोक्रेसी चाहिए, हमें तो ये जो आर्मी वाले हैं ये हमसे डेमोक्रेटिक राइट छीन रहे, रूल ऑफ लॉ छीन रहे। कैसी डेमोक्रेसी भाई? आपने तो टीटीपी का समर्थन कर दिया था या वो ता, तालिबान का समर्थन कर दिया था। जब उन्होंने इलेक्टेड गवर्नमेंट को हटाया तो आपने कहा इलेक्टेड गवर्नमेंट के हटाने की जो प्रोसीजर थी, आपने कहा ये तो गुलामी की जंजीरें तोड़ दी।
तो आपको तो नबी वो गनी की सरकार के साथ खड़ा होना चाहिए था ना, आप खड़े हो गए तालिबान के साथ।
हम्म।
अगर आप इलेक्शन के इतने फेवर में हो then you should have sided with the Ghani, but you sided with the Taliban. अब आज क्या दे आपकी अगर सोसाइटी जो कुरान, अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़े तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान कहता है आरजू जी कि the constitution of the Quran of the Pakistan is basically Quran, Holy Quran and the Sunnah.
हम्म।
बहुत अच्छी बात है। आप उसमें डेमोक्रेसी कहाँ ढूंढ रहे हो? कॉन्स्टिट्यूशन में जब आप जिसको आप कॉन्स्टिट्यूशन कह रहे हो वहां डेमोक्रेसी नहीं है, वहां आमरियत की व्यवस्था दी गई है, तो वहां से आमरियत ही आएगी ना।
हम्म।
आप बनाना भी आप, आप रियासत मदीना चाहते हो, तो आप ये ना ये ये जो कंफ्यूजन कि कॉन्स्टिट्यूशन भी है और कुरान भी है, कुरान और कॉन्स्टिट्यूशन एक साथ को एग्जिस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन मजीद में वजूद में तब आता है जिसको आप सेक्युलरिज्म लोग समझते नहीं है, बहुत बार वो गलत समझ देते हैं, सेक्युलरिज्म को समझते हैं religious neutrality of the state, वो सेक्युलरिज्म दूसरे प्रकार का है।
हम्म।
जो आपको सेक्युलरिज्म चाहिए होता है कि बेसिकली जो अब्राहमिक फेथ है इसमें पॉलिटिक्स और और सो, सो, सोसाइटी और रिलीजन और स्पिरिचुअलिटी सब मिक्स होता है। तो जब आप इसमें से पॉलिटिक्स निकाल लेती हैं रिलीजियस टेक्स्ट में से, तो वो जो पॉलिटिक्स निकलता है उसको सेक्युलरिज्म कहते हैं, और वो जो पॉलिटिक्स निकलने के बाद जो किताब बनती है उसको कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। तो आप अपना और जब कॉन्स्टिट्यूशन बन जाता है तो फिर वो supreme document of the land होता है, उससे हर डॉक्यूमेंट नीचे होता है। तो ये बात नहीं समझ में आ रही है, तो आप कैसे इन लोगों को आप, आप कैसे टैकल करोगे?
हम्म।
बम मारोगे? आपने पहले टीटीपी बनाई, फिर वहां पे उन, पहले तालिबान बनाया, फिर उसका एक पाकिस्तान चैप्टर बना, उनको किल करने के लिए आपने स्वात में लोगों को मारा कि भैया ये तो तालिबान बन गया, इनको मारो।
हम्म।
अरे भाई उस आइडियोलॉजी से लड़े ना।
हम्म।
आपको तीन चीजें सीखनी है, प्लूरलिज्म, सब को एग्जिस्ट कर सकते हैं, डाइवर्सिटी की एक आइडेंटिटी नहीं, सबको मुस्लिम बनने की जरूरत नहीं है, कोई पठान हो सकता है, कोई पश्तून हो सकता है, कोई पंजाबी हो सकता है, कोई सराइकी हो सकता है, कोई बलूच हो सकता है, कोई, ये सब को एग्जिस्ट कर सकते हैं। ये नहीं है कि अगर कोई मुसलमान बनना है तो ये सारी आइडेंटिटी को खत्म कर दो। तो प्लूरलिटी सीखे। प्लूरलिटी का मतलब कई भगवान एग्जिस्ट कर सकते हैं, कई तरह के की जो वो स्पिरिचुअलिटी है वो एग्जिस्ट कर सकता है। ये लैंड इंडियन हेरिटेज का है, ये मोहनजोदारो का लैंड है, ये इस्लामिक लैंड नहीं है, यहाँ तक्षशिला है। इसको रियासत मदीना ना बनाएं कृपया करके। रियासत मदीना बहुत अच्छा रियासत है, हमें कोई उससे नहीं है, लेकिन वो जैसे कजाकिस्तान के लोग नहीं कहते हमें रियासत मदीना बनाना है, टर्की का लोग नहीं कहता हमें रियासत मदीना बनाना है। ओटोमन अंपायर ने रियासत मदीना थोड़े बनाया, रियासत मदीना का हेड हमेशा अरब ही बनेगा। ओटोमन अंपायर ने तो सल्तनत उस्मानिया बनाई ना, उन्होंने तो टर्किश अंपायर बना दिया। उन्होंने तो अरबों को अपने अपने एम्पायर के अंदर में अपने पैरों के नीचे अरबों को दबा के रखा।
तो कुछ तो सीख ले यार कि कहां से डेमोक्रेसी आएगी। अगर डेमोक्रेसी चाहते हैं, इलेक्शन से डेमोक्रेसी नहीं आती है। डेमोक्रेसी का
लेकिन सर ये <clears throat> जी जी लेकिन सर इमरान खान ने ये खैर रियासत मदीना वाला चूरन इमरान खान ने बेचा था। वैसे तो हमारे जितने भी पॉलिटिशियन या प्राइम मिनिस्टर्स आए हैं वो चाहे कोई भी हो, चाहे जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेके इमरान खान तक या शहबाज शरीफ तक, सब लोग जो है वो रिलीजन का चूरन ज़रूर बेचते हैं। तो ये खैर इमरान खान साहब ही लेकर आए थे। लेकिन सर आपके ख्याल से जो मोदी जी ने स्टेटमेंट दिया है, साथ जो है वो जो बाइडन साहब ने भी वही स्टेटमेंट दिया है टेररिज्म को लेकर, तो ये दोनों मिलकर मतलब क्या कर लेंगे? एक बात है, जैसे ये दोनों मिलकर आपके ख्याल से ये ऐसी क्या चीज करेंगे, ऐसी कौन सी पॉलिसी ले आएंगे जिससे ये चीज रोकी जा सके? क्योंकि अगर सिर्फ पाकिस्तान पे छोड़ देते हैं आप, तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान जो है उसको बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, अगर कंट्रोल करने की कोशिश भी की गई इन सारी चीजों को तो सालों लगेंगे। लेकिन इतने सालों इंतजार कौन करेगा? इतने साल जो बीच में कोई नुकसान अगर हो जाता है तो कौन जिम्मेदार होगा? तो आपके ख्याल से ये दोनों बड़ी कंट्रीज इस वक्त एशिया में जो है वो इंडिया है और जाहिर है यूएस तो है ही, तो ये दोनों मिलकर आपके ख्याल से क्या पॉलिसी ला सकते हैं या क्या कर सकते हैं जिससे इस चीज को जल्दी कंट्रोल किया जा सके?
कॉस्ट ऑफ टेररिज्म बढ़ा दीजिए। आपको चूंकि पाकिस्तान कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटी तो करता नहीं है, तो जब आपको अभी तक आपने समहाउ आप कॉस्ट ऑफ टेररिज्म आपको दुनिया ने फाइनेंस किया टेररिज्म करने के लिए।
हम्म।
america ने पहले आपको अपना एलाई बनाया कम्युनिज्म से लड़ने के लिए, हालांकि आपने उनको धोखा दिया क्योंकि आप इंडिया से लड़ने के लिए कम्युनिज्म के लड़ने के लिए तैयार हो गए। आपका कम्युनिज्म से कोई लेना देना नहीं था, आपकी दुश्मनी इंडिया से थी। आपको आर्म्स मिले, एम्यूनेशन मिले, पैसे मिले, तो यानी कि उन्होंने टेररिज्म को करने के लिए आपको फाइनेंस किया, america ने फाइनेंस किया। उसके बाद रशिया आ गया, फिर से कहानी हो गई, आपको पेट्रो डॉलर मिल गया टेररिज्म को इनकरेज करने के लिए। अब दुनिया ने आपके जो रिसोर्सेज है फाइनेंशियल उसको टाइट करना शुरू कर दिया है, क्योंकि ग्लोबल फाइनेंशियल आर्किटेक्चर जो है वो तो अभी भी वेस्ट के हाथ में है। तो आईएमएफ आपको पैसा नहीं दे रहा है, आईएमएफ आपको ये अच्छे से बता रहा है कि एक एक पैसे की वैल्यू क्या होती है। और जब आपके पैसे नहीं आएंगे, जब समाज, अभी तक आप क्या कर रहे थे कि अभी तक ये जो टेररिज्म के ये ये जो लोग हैं इनको आपने अपने कब्जे में रखा हुआ था, अब ये आपके कब्जे से निकल चुके हैं, ये समाज में एंट्री कर गए हैं, somehow they have infiltrated into your society. तो जब आपकी स्टेट के पास अगर अपने लोग, वैसे भी है रिट ऑफ द स्टेट तो फेल हो चुका है ना, इमरान खान के प्रोटेस्ट ने तो दिखा दिया कि रिट ऑफ द स्टेट चलता ही नहीं है आपके यहाँ पे। तो इनके पास दो ही दो, दो इंडिया के पास तरीका है और america के पास तरीका है, वो एक दो ही तरीका है, दो ही टू प्रॉन्ग्ड है। वो अगर चला तो बहुत अच्छा, क्योंकि कोई भी ऐसी पॉलिसी तो बनाई नहीं जा सकती जिसका कि हंड्रेड परसेंट कंफर्म हो कि यही रिजल्ट आएगा। नंबर वन।
पाकिस्तान को फाइनेंशियल रिसोर्सेज स्कैंट कराइए, उनको ये एहसास दिलाइए कि पैसा इतनी आसानी से नहीं मिलता है। क्योंकि पैसा नहीं मिलेगा आपकी आर्मी को तो वो इस तरीके के लोगों को पैसा नहीं दे पाएंगे, इस तरीके की जो आइडियोलॉजीज है उनको पैसा नहीं दे पाएंगे। जब वो उनको पैसा नहीं दे पाएंगे तो वहां पे वो जो आइडियोलॉजीज को हवा देने वाले लोग हैं उनकी संख्या कम हो जाएगी, लोगों में कंट्रोल होगा, सो, सोसाइटीज में जो कंस्ट्रक्टिव लोग हैं वो ज्यादा हावी हो जाएंगे। दूसरा, इंडिया का काम यह है कि जो डेमोक्रेटिक फोर्सेज हैं पाकिस्तान में उनको इंडिया सपोर्ट करे, उनको इंडिया हाँ दे कि हाँ we are with you, do we will not let you fall into abyss, हम आपका सपोर्ट करेंगे। ये दो फाइनेंशियल और डेमोक्रेसी, क्योंकि ये जो वर्ल्ड, ये जो देखिए ये इंडिया america का ज्वाइंट कोलैबोरेशन मत समझिए, ये कोलैबोरेशन है इंसानियत का, उस इंसानियत का जो एक फ्री वर्ल्ड चाहता है, जो खुला समाज चाहता है, जो ये चाहता है कि जिसको जो मानना है वो माने, जिसको जो जैसे अपने जीवन को जीना है वो जी सके, कोई उसको बताने वाला नहीं हो कि तुम ये गलत कर रहे हो, तुम वो गलत कर रहे हो, तुम ऐसे रहो, तुम वैसे रहो, ये मत पहनो, वो मत पहनो, ये मत बोलो, वो मत बोलो, ये मत सोचो, वो मत सोचो। ये फ्री सोसाइटी का कोलैबोरेशन है अगेंस्ट क्लोज्ड और इनिमिकल टू फ्री सोसाइटी के फोर्सेस के अगेंस्ट में। इंडिया को आ, america ने ये बैटन धीरे से पास कर दिया है कि 21वीं, 22वीं, 23वीं, 24वीं शताब्दी आपकी है, ग्लोबल लीडरशिप के लिए अब आप तैयार हो जाइए। तो पाकिस्तान से लड़ने का एक ही तरीका है, पाकिस्तान से नहीं लड़ना, पाकिस्तान की जनता बहुत अच्छी है, पाकिस्तान में ऐसी फोर्सेस जो इन पैसे को लेकर के इस तरीके की फोर्सेस को बनाई है वो फाइनेंशियल रिसोर्सेज सुखा दे, आर्म्स एंड अम्यूनिशन सुखा दे। They should ensure कि पाकिस्तान को कोई ऐसा आर्म्स एंड अम्यूनिशन नहीं मिल रहा है जो कि लोगों में इन्फिल्ट्रेट कर सके, और उसके बाद उनके पास इतने फाइनेंशियल मीन्स ना हो आर्मी के पास कि वो अपने अलावा दूसरों को भी इस तरीके के अपने डर्टी जॉब करने के लिए क्रिएट कर सके। This is the two pronged strategy I I think should work.
लेकिन सर उसमें जैसे मैंने पहले कहा कि बहुत टाइम लगेगा, ऐसा तो नहीं है कि ये एक वीक का या दो वीक का कोई प्लान है और उसको एकदम से इम्प्लीमेंट किया जा सके, टाइम तो लगेगा। तो जब तक ये पूरा कंप्लीट नहीं हो जाता आपके ख्याल से हिंदुस्तान पाकिस्तान आपस में बात नहीं करेंगे किसी किस्म की, आप, आपस में जैसे होती है मीटिंग्स होती हैं, सब कुछ होता है, तो वो नहीं चलेगा जो बार बार आपके से कहा जाता है कि जी जब तक ये नहीं रोकेंगे तब तक बात नहीं हो पाएगी। तो सर ये तो, तो थोड़ा सा मतलब अंडरस्टैंड नहीं करना चाहिए भारत को कि ये जो बात कही जा रही है जिसके ऊपर काम करने को कहा जा रहा है वो एक लंबा प्रोसीजर है। बनाना तो बहुत आसान था, इन इस जो ग्रुप्स बनाए गए वो शायद बहुत जल्दी बन गए होंगे, लेकिन इनको कंट्रोल करना जो है वो वो मजाक नहीं है, वो काफी सीरियस चीज है और इसमें बहुत टाइम लगेगा।
हाँ, वो तो कम से कम पाँच तीन चार जनरेशन लग जाएंगे ऐसे वो करने।
हम्म।
देखिए आरजू जी, मैं आपसे सच बताऊं, मैंने कई पाकिस्तानी इधर बीच डेढ़ दो महीने से मैं बहुत एक्टिव रहा हूँ, पर मैंने ये महसूस किया है ना कि इंडिया के लिए अभी पाकिस्तान से दोस्ती करना ठीक नहीं होगा। पाकिस्तान तैयार नहीं है उसके लिए। उसका रीजन ये है कि पाकिस्तान की हर दृष्टिकोण इस्लाम से शुरू होती है, इस्लाम पे खत्म हो जाती है। उसके अलावा कुछ उनको बताया ही नहीं गया है। इस ये मैं यंग बच्चों से काम करता हूँ, मैं उनके बारे में बता रहा हूँ, उनको कुछ बताया ही नहीं गया है, उनकी गलती नहीं है।
हम्म।
तो वो अक्सर आपसे ये मिलते तो वो यही पूछते हैं, आप कन्वर्ट नहीं होते, आप ये नहीं एक्सेप्ट करते, वो नहीं एक्सेप्ट करते, तो वो उस चीज के आगे नहीं जा पा रहे। और हिंदुस्तान को अगर अपनी कल्चरल हेरिटेज को प्रोटेक्ट करना है, अपनी एंशिएंट हिस्ट्री को प्रोटेक्ट करना है, तो पाकिस्तान से दोस्ती से हमारा तो कोई लाभ या नुकसान तो नहीं है।
हम्म। हम्म।
पाकिस्तान से दोस्ती हो जाए तो भी हमें फर्क नहीं पड़ना चाहिए, ना हो जाए तो भी फर्क नहीं पड़ना चाहिए। हाँ, लेकिन पाकिस्तान अगर इंडिया में, इंडिया के कुछ ऐसे फोर्सेस से मिल जाता है जो इंडियन आइडेंटिटी के लिए खतरा है, तो, तो फिर हमारे लिए बहुत खतरा हो जाएगा ना अगर हम वो रास्ता खोल दे तो।
हम्म।
आप समझ रही हैं मेरी बात?
हम्म।
तो पाकिस्तान को एक प्रोसेस ऑफ, जिसे कह लीजिए ओपन माइंडेडनेस से गुजरना होगा, अपनी आइडेंटिटी को रिकॉग्नाइज करना होगा, तभी इंडिया जाकर, अदरवाइज क्या करेंगे हम, किससे बात कर लेंगे, किससे बात करेंगे? क्योंकि होगा ये, आप एक, चूंकि पॉलिटिक्स इतनी हावी होगी कि अगर आप एक ग्रुप से हाथ में आने जा रहे हैं तो दूसरा ग्रुप किसी तीसरे ग्रुप के साथ मिलकर उसको नीचे ला देगा। और दूसरी चीज, आपकी जनता नहीं तैयार है किसी भी ऐसे डील के लिए जो हिंदुस्तान के साथ की जाए, क्योंकि सबने अब भाई modi का यार है, गद्दार है, गद्दार है, ये जो कह रहे हैं।
सर जनता जो है वो मुझे नहीं लगता कि जनता के पास इतना टाइम पड़ा हुआ है कि वो ये सब बातें करे। वो तो बेचारी अपना घर चलाने में और यूटिलिटी बिल्स देने में इतनी बिजी है कि उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। और बहुत से लोग ऐसे हैं जो इमरान खान समेत जो अब, अ, इंडियन प्राइम मिनिस्टर की तारीफें करते हुए भी दिखाई देते हैं। कई बार इमरान खान ने अपनी पॉलिटिकल रैली में कहा कि जी करप्शन नहीं की है उन्होंने और कई दूसरी चीजें बताई हैं। और जो जनता है उसको भी लग रहा है कि हाँ कहीं ना कहीं, आ, थोड़े जो आपकी इकोनॉमी है वो भी बेहतर हुई है, आपकी जो फॉरेन पॉलिसी है, आ, वो भी इंडिपेंडेंट है। तो, आ, सोशल मीडिया का जमाना है सर, इंटरनेट का जमाना है, अब वो बात तो नहीं है ना कि ये कुछ भी बताएंगे तो पब्लिक यकीन कर लेगी। तो एक, एक जो ये नैरेटिव, अ, इंडियंस के माइंड में है कि शायद पब्लिक नहीं चाहती, तो पब्लिक से पूछकर कब काम किया है पाकिस्तान की एजेंसीज ने या पाकिस्तान की आर्मी ने या इवन गवर्नमेंट ने? इनको तो जो करना होता है ये कर रहे होते हैं, इन्होंने कोई पूछ के ट्रेड बंद की थी या ये पूछ के कोई किस्म का एक्शन करते हैं। तो ये चीज सर पब्लिक के ऊपर काइंडली ना डालें, पब्लिक बेचारी बिल्कुल वो कुछ नहीं जानती और वो तो कुछ भी बोल रही होती है, जो ये कह देते हैं वही वही वो आगे कह देते हैं कैमरा के आगे।
फिर भी ये हो सकता है कि मैं पाकिस्तान की पब्लिक को नहीं जानता, लेकिन देखिए ऐसा है ना कि पाकिस्तान का वजूद एंटी इंडिया है, ये तो कोई भी बेसिक आदमी समझता होगा जो पाकिस्तान पाकिस्तान को एज एन एंटिटी सरवाइव करवाने करते हुए देखना चाहता है कि वो अगर पाकिस्तान और इंडिया की जनता मिल गई, पाकिस्तान का वजूद खत्म हो जाएगा।
हम्म
उसका रीजन ये नहीं है कि इंडिया akhand bharat बनेगा या ये बनेगा, उसका रीजन ये है कि लोग ये पूछेंगे हम अलग क्यों हुए, किस बात के लिए अलग हुए, क्या मिल गया हमें ऐसा अलग होकर के।
हम्म।
तो आपको वो अलगाव, वो जो सेपरेटिज्म है ना, पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस के लिए इंडिया से सेपरेटिज्म बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर ये जनता मिल गई और ये देखे कि हम एक लोग ही हैं, तो वो ये पूछेंगे कल को, जैसे ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी की दीवार गिर गई थी और लोग एक हो गए थे, तो उसी तरीके से ये पूछेंगे कि हमें क्यों अलग किया और हमें पचहत्तर साल में तुमने दिया क्या है। तो जो भी फोर्स है ना जो पाकिस्तान से प्यार करती है, मैं धरती से प्यार की बात नहीं कर रहा हूँ, जो पाकिस्तान से प्यार करती है ना, वो इस सेपरेटिज्म को खत्म नहीं होने देगी।
हम्म।
Two nation theory, Pakistan means two nation theory को जब तक जिसे कह लीजिए इनकरेज किया जाएगा, अलाइव रखा जाएगा, तब तक पाकिस्तान और हिंदुस्तान की दोस्ती नहीं हो सकती। जिस दिन टू नेशन थ्योरी खत्म हो गई, Pakistan is a political entity India accept कर चुका है। इंडिया कभी नहीं कहता कि हम पाकिस्तान के पॉलिटिकल एग्जिस्टेंस को नहीं मानते हैं।
हम्म।
इंडिया बस इतना कहता है कि पाकिस्तान कल्चरली।